नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 17 अप्रैल 2020 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी दैनिक राशिफल लेकर, वार के स्वामी दैत्य गुरु को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के पंचांग की। आज शुक्रवार है, वैशाख मास कृष्ण पक्ष की आज दशमी तिथि है, जो रात्रि में आठ बजकर के तीन मिनट तक है और इसके पश्चात एकादशी तिथि है। धनिष्ठा नक्षत्र है, शुभ योग वणिज करण है। बात हो गई पंचांग की। चंद्रमा आज मकर राशि में दोपहर में बारह बजकर के अट्ठारह मिनट तक रहेंगे और इसके पश्चात कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के बत्तीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के तेईस मिनट तक का होगा। तो वहीं राहुकाल प्रातः साढ़े दस बजे से दोपहर बारह बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। जन्म कुंडली का सप्तम भाव, ये दाम्पत्य का भाव है, ये पार्टनरशिप का भाव है, लेकिन मुख्यतः इसे जीवन साथी का, इस भाव से जीवन साथी का विचार किया जाता है। जन्म कुंडली के इस भाव में कितनी महत्वपूर्ण एक सूचना छुपी हुई है, दिव्य महाप्रयोग में आज उस सूचना के बारे में आपको मैं बताऊंगा। तो दिव्य महाप्रयोग के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। सूर्य मेष राशि में संचरण कर रहे हैं और शुक्र वृषभ में। राहु का संचरण मिथुन में जारी है तो केतु का धनु में, और चंद्रमा, मंगल, शनि और गुरु ये चार ग्रह युति बनाकर मकर राशि में संचरण कर रहे हैं। दोपहर में चंद्रदेव राशि परिवर्तन करेंगे और कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे और वहीं मीन राशि में बुध का गोचर जारी है। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं, उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। जन्म कुंडली के सप्तम भाव पर अगर आप दृष्टि डालें तो षष्ठम भाव शत्रु का और अष्टम भाव मृत्यु का, और इन दोनों के मध्य जीवन साथी का घर, जाया भाव। क्या कहना चाहता है ये, क्या सूचना है? अगर देखा जाए तो हमेशा मैं एक श्लोक बोला करता हूं, दाम्पत्यम अनुकूलम चेत किम स्वर्गस्य प्रयोजनम, दाम्पत्यम प्रतिकूलम चेत नरकम किम गृहमेव तत्। दाम्पत्य जीवन में अनुकूलता हो तो स्वर्ग का क्या प्रयोजन है, और दाम्पत्य जीवन में प्रतिकूलता हो तो नर्क कहीं ढूंढने नहीं जाना, गृहमेव तत्, वो घर ही नर्क के समान है। अब देखा जाए तो दाम्पत्य जीवन का जो भाव होता है, सप्तम भाव जो होता है, वो मैंने कल ही बताया था। इसके बाद कई लोगों ने बताया कि नहीं इसमें भी परेशानी होती है। मैंने कल ही बताया था कि आप किसी भी लग्न को ले लीजिए तो सप्तम भाव शत्रु राशि का ही होता है। उसमें बैलेंस, संबंध को मजबूत बना करके लेके चलना चलना पड़ता है, सामंजस्य बिठा करके चलना पड़ता है, इसी को दाम्पत्य भाव कहते हैं। अब अगर आप अपने जीवन साथी से सामंजस्य बिठाने में कामयाब हो गए तो फिर आपका जीवन साथी रोग, रिपु और ऋण रूपी शत्रु से, रिपु से तो करेगी करेगी करे ही करे, रोग और ऋण से भी आपकी सुरक्षा आपको दे। और साथ ही साथ ये सब कुछ जब होगा, जीवन साथी का सहयोग आपको मिलेगा, तो अकाल मृत्यु से बचा करके आपको वो दीर्घायु बनाने वाली हो या बनाने वाला हो। यानी आपका जीवन साथी फिर आपकी आयु का भी वृद्धि, आयुष्य वृद्धि भी कराएगा और तमाम तरह की परेशानियों से आपको मुक्ति भी दिलाने वाला होगा। लेकिन जैसे ही सप्तम भाव, चूंकि कहां पर बैठा है देखकर कहीं पता चलता है कि एक तरफ शत्रु का घर और दूसरी तरफ मृत्यु का घर, और इन दोनों के बीच जहां दाम्पत्य जीवन में परेशानी शुरू हुई, फिर ये समस्याएं अपने आप चढ़ बैठती हैं। यानी रोग रिपु ऋण, रोग रिपु और ऋण का धावा होता है और उधर से फिर अकाल मृत्यु। तो स्वाभाविक है जब इंसान बहुत परेशान होगा तो अकाल मृत्यु ही हो जाती है उसकी। और कोई जरूरी नहीं है कि जो जीवित है उसे अकाल मृत्यु नहीं कही जा सकती। मृत्यु कई प्रकार के होते हैं। मृत्यु का अर्थ केवल एक मर जाना वही नहीं होता, मृत्यु कई एक अर्थों में मृत्यु होती है। यानी दाम्पत्य जीवन इतना महत्वपूर्ण है, यह सुरक्षा प्रदान करता है, दोनों के बीच खड़ा हो गया है, इधर रोग और इधर मृत्यु, और दोनों के बीच खड़ा है जीवन साथी। और वो भी ऐसा है जो आपका मित्र नहीं है। वो राशि कैसी है? वो मित्र राशि नहीं है, वो एंटी राशि है। और उसके साथ अगर आपने तालमेल बिठा लिया तो फिर वो इनको हैंडल कर लेगा, फिर रोग और मृत्यु को हैंडल वो कर लेगा, वो उसका काम होगा, आपको ज्यादा चिंता करने की आवश्यकता नहीं है।
चलते हैं राशिफल की ओर। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा राशि परिवर्तन की ओर है और चंद्रमा जब राशि परिवर्तन करने वाले होते हैं तो अपना सारा का सारा प्रभाव जातक के ऊपर डाल देते हैं। तो सबसे पहले बात करूंगा उन लोगों के लिए जो घर में रह करके काम कर रहे हैं अथवा घर में हैं, कोई काम नहीं कर रहे हैं, अर्थ को लेकर के चिंतित हैं। आपकी चिंता जायज है, लेकिन आप निश्चिंत हो जाइए, वक्त का बदलना, परिस्थितियों का बदलना इस तरफ इशारा कर रहा है कि अगर घर पे रह करके काम कर रहे हैं तो आपके काम तो फिर आसानी से हो जाएंगे, लेकिन कोई काम नहीं कर रहे हैं और काम की तलाश में हैं तो कोई ना कोई काम आपको मिल जाना चाहिए। किसी पुराने मित्र की सहायता लीजिए, पुराने मित्र की सहायता से आज आपकी कोई मुश्किल परिस्थिति ठीक हो जाएगी या किसी समस्या से आप मुक्त हो जाएंगे। यानी घर पे रह करके जो काम कर रहे हैं उन्हें ऐसा ही करना है। अब जो लोग कार्यस्थल पर हैं उनके लिए आज का दिन थोड़ा कठिन है, कुछ कठिन मामले आपको सुलझाने पड़ेंगे, परंतु एक बात आपको बता देता हूं, ऐसा करने में आपको औरों की मदद मिलेगी। औरों का यहां अर्थ है कि केवल साथ के लोग ही नहीं, उच्चाधिकारी नहीं, आम लोगों की भी मदद मिलेगी। वहीं एक बात आपको बता दूं कि आज आप जितने जितना दूसरों की मदद करेंगे उतना ही आपका काम आसानी से होता चला जाएगा, सहजता और सरलता से हो जाएगा। व्यवसायियों के लिए देखा जाए तो दिन बहुत बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। विशेष करके अगर आप कार्य काम कर रहे हैं, व्यापार आपका चल रहा है, निश्चिंत हो जाइए कि धनागमन की कुछ सूचना है। बहुत बड़ी धनराशि नहीं, लेकिन इतनी धनराशि तो आ ही रही है जो कि आपको बहुत हद तक शांति प्रदान करेगी। वहीं अगर कहीं निवेश इत्यादि करने वाले हैं तो आज कर सकते हैं, बड़ा लाभ हो सकता है। आज आपको अपनी वाणी पर संयम रखना होगा और क्रोध बिल्कुल नहीं आने देना है, धैर्य के साथ चलना है। निसंदेह आप परेशान हो रहे हैं, निसंदेह आप थोड़ी दिक्कत में हो जाते हैं, लेकिन धैर्य बना करके रखना है। इन सभी मामलों में जो लोग घर पे हैं उनको तो जीवन साथी का साथ मिल ही जाएगा, जो लोग बाहर हैं उनके लिए भी कहूंगा जीवन साथी से राय मशवरा लीजिए, जीवन साथी से बात कीजिए। जरूरी नहीं होता हर मसले पर जीवन साथी राय ही दे आपको, लेकिन बातचीत कर लेने से भी आपको काफी राहत मिलेगी। प्रेम संबंध के लिए दिन आज बहुत अच्छा दिख नहीं रहा है, तो वहीं विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बड़ा ही महत्वपूर्ण है, मन पढ़ाई में लगेगा। सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो कोई पुराना रोग जो कि अभी तक पूरी तरह से ठीक नहीं हुआ, पुनः उसके लौट आने की सूचना है, सो जरा सावधान रहिएगा, अपनी सेहत का ख्याल रखिएगा। और नहाने के जल में आज दो बूंद दूध का, चार बूंद दूध का डाल लीजिएगा। लकी अंक आपके लिए तीन और लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। वृषभ की हम बात कर लेते हैं। वृषभ राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो दिन बहुत बढ़िया है। विशेष करके अगर देखा जाए तो कार्यस्थल पर हैं तो हो सकता है कार्यस्थल पर कुछ बदलाव देखने को मिलेगा, कोई बड़ी जिम्मेवारी के साथ आपका ट्रांसफर किया जा सकता है, यानी जहां आपको भेजा जाएगा वहां पद दिया जाएगा और कोई बड़ी जिम्मेवारी भी। आप जहां भी जाएंगे अपनी कोशिश पूरी तरह से जारी रखिएगा। जाहिर सी बात है इस वातावरण में, इस परिस्थिति में अगर आपका ट्रांसफर हो रहा है तो किसी बड़े कार्य के लिए हो रहा है। जहां भी ट्रांसफर हो अपना शत प्रतिशत दीजिए। जो लोग घर पे रह करके काम कर रहे हैं उनके लिए आज का दिन ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है। जरूरत पड़ने पर सारे काम तो होंगे ही होंगे, जीवन साथी का सहयोग मिलेगा, किसी मित्र की मदद चाहते हैं तो वो मिल जाएगा। माने हर तरह से देखा जाए तो काम आपके होंगे, हर प्रकार से काम होने वाले हैं, कहीं कोई चिंता नहीं। व्यापारियों के लिए भी दिन ठीक दिखाई पड़ रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं व्यापार में आज थोड़ी ऊंच नीच हो सकती है, थोड़ी परेशानी होगी, आपको धैर्य बना करके रखना होगा। वहीं जो लोग कार्यस्थल पर हैं, जिनका ट्रांसफर इत्यादि नहीं हो रहा है, उनको एक और बात बता देता हूं कि अपना काम धैर्यपूर्वक करना है और कहीं अपनी बात अगर उच्चाधिकारियों के सामने रखनी है तो बड़ी ही मजबूती के साथ अपनी बात रखिए, आपको कोई डिगा नहीं सकता, इस बात को मान करके चलिए। और आज अगर कोई योजना आपके पास है, आप उच्चाधिकारी हैं, घर पर रह करके काम करें, कहीं भी अपनी योजना किसी से शेयर मत करिएगा। प्रेम संबंध के लिए आज का दिन बहुत ही शुभ फल देने वाला है। वहीं दाम्पत्य जीवन भी सुखद दिखाई पड़ रहा है और विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बिल्कुल अनुकूल। सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो कहीं कोई तकलीफ नहीं। आज श्री सूक्त का पाठ करिए। लकी अंक आपके लिए छह, लकी कलर आपके लिए आज हरा है। बात मिथुन राशि की कर लेते हैं। मिथुन राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। जो लोग कार्यस्थल पर हैं उन्हें सबसे पहले तो विशेष रूप से सावधान करना चाहता हूं, किसी दुर्घटना के शिकार आप हो सकते हैं, किसी षड्यंत्र के शिकार आप हो सकते हैं। आपको पूरी तरह से आज चाक चौबंद और चौकन्ना रहना होगा। वहीं जो लोग घर पे रह करके काम करें उनके लिए आज का दिन बड़ा ही महत्वपूर्ण है। वैसे तो मन में अशांति रहेगी, एक भय सा व्याप्त है, लेकिन इसके बावजूद आपके जितने भी महत्वपूर्ण कार्य हैं सब के सब पूरे हो जाएंगे। जो लोग घर पे हैं इस समय और कुछ भी नहीं कर रहे हैं, बेरोजगार हैं, उनके लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया। विशेषकर इंटरनेट से जुड़ी कोई नई जानकारी आपको मिलेगी और उसके चलते आपको फायदा होगा। विशेषकर अगर शेयर मार्केट से संबंधित या कहीं पैसा लगाने से संबंधित जानकारी मिलती है तो बिना पूरी तरह से जानकारी लिए पैसा मत लगाइएगा, नहीं तो आप मुश्किल में पड़ जाएंगे। व्यापारियों को एक बात बता देता हूं, कोई नया कार्य प्रारंभ करने की सोच रहे हैं, गलती से भी मत करिएगा। जो कार्य जैसा चल रहा है चलने दीजिए, बल्कि सारे जो काम इधर उधर तितर बितर पड़े हैं उन्हें समेटने का प्रयत्न करिए। अगर ऐसा करते हैं तो फिर आपके लिए दिन बढ़िया होगा। एक और बात आपको बता देता हूं, अगर आप मिथुन राशि के हैं तो आज किसी भी प्रकार का विवाद आपको नहीं करना है, चाहे वो जीवन साथी से, चाहे कार्यस्थल पर हो तब, और चाहे आप व्यापारी हैं तब। वाणी पर आपको संयम बना करके रखना है और इस समय हर किसी को अपनी वाणी पर संयम बना करके रखना है। कुछ भी ऐसा मत बोल बैठिए जो किसी को चुभ जाए, किसी को बुरा लग जाए। और एक और बात, आज किसी भी बात पर आंख बंद करके विश्वास नहीं करना है, नहीं तो मुश्किल में पड़ेंगे। अविवाहितों के लिए आज का दिन अच्छा दिखाई नहीं पड़ रहा है। अगर कहीं विवाह का प्रपोजल भेजने वाले हैं तो सामने से अस्वीकृति मिल जाएगी। प्रेम प्रस्ताव आज आपको मिल सकता है, इस मामले में दिन बढ़िया है। और विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। सेहत के दृष्टिकोण से देखा जाए तो आज आपको पूरी तरह से चौकन्ना रहना है, सेहत में परेशानी आ जाएगी असावधानी के कारण। और घर पे हैं तो आज प्राणायाम करिएगा। लकी अंक आपके लिए पांच, लकी कलर आपके लिए ब्राउन है। कर्क राशि की बात कर लेते हैं। कर्क राशि के जातकों के लिए दिन बढ़िया है। आज आप अपने बदौलत, आत्मविश्वास के बदौलत नकारात्मक विचार, नकारात्मक माहौल को अपने आप से दूर करेंगे और यही आपके लिए लाभदायी होगा। यह सबसे बड़ी बात है कि इस परिस्थिति में अपने मन से, अपने आप से नकारात्मक लोगों को, नकारात्मक माहौल को अपने आप से आप दूर करने में सफल हो जाते हैं, यह आपकी सफलता है। जो लोग कार्यस्थल पर हैं उनके लिए दिन बहुत बढ़िया है, सोच से भी अच्छा दिन है आज आपका, यानी हर प्रकार से आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं है, बस आगे बढ़ते रहिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। जो लोग नौकरी पेशा हैं और घर पे रह करके काम कर रहे हैं उनके लिए बता दूं कि अगर नौकरी में आपने विराम देने की बात मन में ला ली है या नौकरी में कुछ बदलाव करना चाहते हैं, नौकरी छोड़कर के व्यापार की तरफ जाना चाहते हैं, आप ऐसे किसी भी विचार को आज स्थगित कर दीजिए। ऐसे विचार पर विचार ही नहीं करना है, मुश्किल में पड़ेंगे। व्यापारियों के लिए दिन थोड़ा परेशानी भरा रहेगा, कशमकश रहेगी, परेशानी रहेगी। व्यापार में जिस तरह की लाभ चाहिए वो न मिलना और परेशानी, कुछ नुकसान, आज नुकसान की संभावना सबसे ज्यादा दिखाई पड़ रही है, तो नुकसान से जरा बचिएगा। हालांकि एक बात बता दूं कि जितने देर के लिए भी आपका व्यापार होता है धनागमन होगा। आज किसी भी काम के लिए अगर दूसरे पर आप निर्भर हैं, कार्यस्थल पर हैं तो, घर पर रह करके काम कर रहे हैं तो, और व्यापारी हैं तो आपको नुकसान होगा। प्रेम संबंध के लिए दिन बहुत अच्छा दिखाई नहीं पड़ रहा है। वहीं जीवन साथी से आज थोड़ी परेशानी आपको हो सकती है। असल में जीवन साथी से परेशानी नहीं होगी, जीवन साथी की सेहत को लेकर के परेशानी होगी। विद्यार्थियों के लिए नकारात्मक है आज का दिन, मन पढ़ाई में नहीं लगेगा, मेहनत भी करेंगे तभी उसका श्रेष्ठ परिणाम आपको प्राप्त नहीं होगा। और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो कमर दर्द और बदन दर्द की शिकायत हो सकती है। महामृत्युंजय मंत्र का आज ग्यारह ग्यारह बार जप करिए। लकी अंक आपके लिए आठ और लकी कलर हल्का पीला है। सिंह की बात कर लेते हैं। सिंह राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। आज आपको बहुत ही सुनियोजित ढंग से काम करना होगा। अगर आप कार्यस्थल पर हैं तो आपके खिलाफ षड्यंत्र हो सकता है, आप किसी षड्यंत्र के शिकार हो सकते हैं। पल पल दुर्घटना की सूचना है, सो जरा अपने आप का ख्याल रखिएगा। अगर आप घर पे रह करके काम कर रहे हैं तब भी आज आपको परेशानी हो सकती है। हो सकता है बॉस से तू तू मैं मैं हो जाए, हो सकता है बॉस से आपको डांट सुननी पड़े। तो आज आपको एक बात बता देता हूं कि चाहते हैं कि दिन अच्छा से बीत जाए तो सबसे पहले सुनियोजित ढंग से काम करिए, हर कार्य की रूपरेखा बना लीजिए और तभी कोई कार्य करिए। मन में पैसे को लेकर के बार बार विचार आ सकता है, परंतु आपको इन विचारों पर कोई कदम नहीं उठाना है। जो लोग कार्यक्षेत्र में हैं उनको एक और बात बताना चाहता हूं, अगर आप शांति से और धैर्यपूर्वक अपने आप को संभालते हुए अपनी सुरक्षा को देखते हुए काम करते हैं तो एक बात और बता देता हूं कि सम्मान और सहयोग भी मिलेगा, यानी बहुत अच्छा भी है। जहां परेशानियां आ रही हैं वहां सुरक्षा भी और सहयोग भी और सम्मान भी मिलेगा आपको। वहीं कार्यस्थल पर हैं तो किसी भी प्रकार के कागजी कार्रवाई, अगर आपका काम फील्ड में नहीं है, कहीं ऑफिस में बैठ करके कागजी कार्रवाई कर रहे हैं तो बहुत ध्यान रखना है, आपसे कुछ गलती हो सकती है, तनिक भी लापरवाही आपको मुश्किल में डाल देगी। व्यापारियों के लिए देखा जाए तो दिन ठीक ठाक दिखाई पड़ रहा है, व्यापार के लिए आज का दिन अच्छा है। बस एक बात बता देता हूं, उधार नहीं देना, किसी को पैसा देना है कर्ज इत्यादि आज मना कर दीजिएगा। लाभ की स्थिति सामान्य है, बहुत अच्छा नहीं बहुत कम नहीं। और किसी भी प्रकार के निर्णय में आज जल्दबाजी आपका सबसे बड़ा शत्रु है। लव पार्टनर का मूड आज बहुत अच्छा रहने वाला है। जीवन साथी की भावनाओं को समझिए तो घर का माहौल भी बढ़िया रहेगा, सब कुछ बहुत बढ़िया। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो सामान्य मानसिक थकान, परेशानी और जो माहौल है इसके चलते मानसिक थकान स्वाभाविक है। रात्रि सूक्त का पाठ आपके लिए लाभदायी होगा। लकी अंक चार, लकी कलर आपके लिए आज ब्लू है। बात कन्या राशि की कर लेते हैं। कन्या राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर क्या रहा है। कन्या राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो विशेष करके आकस्मिक धन लाभ की कुछ सूचना बन रही है। पैसों के दृष्टिकोण से दिन बहुत बढ़िया बनने वाला है। वहीं कहीं और से भी धन आगमन हो जाए इसकी सूचना मिल रही है। जो लोग कार्यक्षेत्र में हैं उनको धन की विशेष स्थिति बनती दिखाई पड़ रही है, उनको विशेष धन लाभ होने वाला है। अधिकारियों का सहयोग मिलता दिखाई पड़ रहा है। आज हालांकि एक बात बता दूं, जो लोग कार्यस्थल पर हैं दिन भर व्यस्तता आपकी बनी रहेगी। इस भागम भाग में आपको अपनी सेहत का विशेष रूप से ख्याल रखना होगा, विशेषकर अपने खान पान का और पेट का। तो वहीं व्यापारियों के लिए देखा जाए तो आज का दिन बहुत बढ़िया है। जहां भी निवेश करेंगे वहां से पूर्णतः आपको लाभ मिलने वाला है। और जो लोग घर पे रह करके काम कर रहे हैं उनके लिए बता दूं कि आज तरह तरह की बातें मन में आती रहेंगी। हालांकि बुरे विचार मन में नहीं आने वाले हैं, जो विचार आएंगे अच्छे विचार आएंगे। पुराने दिनों को याद करके आप आज पूरा दिन आनंद मनाने वाले हैं, यानी पुरानी बातें ही आपको आनंद देने वाली है। मिला जुला करके देखा जाए तो ठीक ठाक है दिन, किसी प्रकार की चिंता की आवश्यकता नहीं। अगर आज आप किसी को प्रपोज करने की सोच रहे हैं तो सफलता मिल जाएगी। विद्यार्थियों को सफलता दिलाने वाला है आज का दिन, मैंने अच्छा है। और दाम्पत्य जीवन की बात करूं सब कुछ ठीक, कहीं कोई दिक्कत नहीं दिखाई पड़ रही है। बस सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो पेट से संबंधित परेशानी हो सकती है, सो खान पान का ध्यान रखिएगा। घर पर अगर आप हैं तो सफेद पुष्प भोलेनाथ की प्रतिमा पर, भोलेनाथ की तस्वीर पर अर्पित करिए। और अगर बाहर कहीं हैं तो पंचाक्षर मंत्र नमः शिवाय का 11 या 21 बार आज जप कर लीजिएगा। लकी अंक आपके लिए आज चार, लकी कलर आपके लिए आज कत्थई है। तुला राशि, मीडिया फील्ड से जुड़े हुए हैं तो आज किसी पुरानी चिंता से आपको मुक्ति मिल जाएगी। कुछ नए प्रकार के आइडियाज आपके मन में आएंगे जिसकी खूब खूब सराहना होगी। तो वही कार्यस्थल पर हैं तो आपका प्रदर्शन बड़ा ही जबरदस्त बढ़िया रहने वाला है। दोस्तों का सहयोग मिलेगा। घर पे रह करके काम कर रहे हैं तो तुला राशि के हैं तो आज का दिन बिल्कुल ठीक ठाक जा रहा है। घर पे रह करके काम कर रहे हैं, आपके सारे काम पूरे हो जाएंगे। कोई भी प्रोजेक्ट है आपके पास आज वो आप पूरा कर लेंगे और बड़ी आसानी से पूरा कर लेंगे। वहीं व्यापारियों के लिए अगर देखा जाए तो व्यापार में फायदा वाला दिन है। मिला जुला करके मेहनत थोड़ी ज्यादा आपके लिए लिए रहेगी, लेकिन लाभ भी भरपूर उसका आप लेंगे। कहीं पर हैं, विशेषकर अगर आप, मैं सबसे पहले मीडिया फील्ड से शुरू किया हूं, वहीं कार्यस्थल पर हैं तब, घर पे रह करके काम कर रहे हैं तब किसी को नीचा दिखाने की कोशिश मत करिए, बाद में दिक्कत होगी। जीवन साथी से सहयोग और धनलाभ दोनों होने वाला है। और प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो दिन अच्छा है, फोन पर ही करिए, लेकिन कर लीजिए। विद्यार्थियों के लिए जरूर समय थोड़ा नकारात्मक है, मन पढ़ाई में नहीं लगेगा। और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो आज माइग्रेन, आधे माथे में दर्द की शिकायत हो सकती है, या माइग्रेन की का दर्द है पहले से तो आज वो बढ़ सकता है।
आज उपाय के तौर पर आपको एक छोटा सा उपाय मैं बताना चाहता हूं। आज ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का आपको 108 बार जप करना चाहिए और किसी गरीब को भोजन से संबंधित सूखी वस्तु सामग्री दान में देनी चाहिए। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज पिंक। वृश्चिक की बात कर लेते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए दिन बढ़िया दिखाई पड़ रहा है, बिल्कुल बढ़िया है दिन। धनागमन की स्थिति बनी हुई है। परिवार के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया है। घर का माहौल बहुत बढ़िया रहेगा। परिवार के बीच कोई समस्या है तो आज आप बड़ी आसानी से उसे निपटा लेंगे। और वहीं जो लोग कार्यस्थल पर हैं, जो लोग घर पर रह करके काम करें, दोनों के दोनों के लिए कोई अच्छी खबर मिलने वाली है। विशेषकर कार्यस्थल पर हैं तो अपनी बुद्धिमत्ता से अपने सारे काम आज आपके खुद के पूरे कर लेंगे। हालांकि एक बात बता देता हूं, सावधानी रखिएगा, सावधानी की अत्यंत आवश्यकता है। आज आप उत्साह में, अत्यंत उत्साह में कोई जल्दबाजी में कदम उठा सकते हैं और जल्दबाजी का काम आप समझते हैं मुश्किल में सदैव डालने वाला होता है। खुद को साबित कर दिखाने का यह समय है, लेकिन खुद को साबित कर दिखाने के चक्कर में किसी भी प्रकार का सुरक्षा से आपको तनिक भी सुरक्षा के जितने भी नियम हैं उसकी अवहेलना नहीं करनी है। सुरक्षा के सारे नियमों का आपको पालन करना है और खुद के लिए करना है। अगर आप घर पे हैं तो दोस्तों से, परिवार वालों से सबसे सहयोग मिलेगा और व्यापारी हैं तो आज का दिन धन लाभ कराने वाला है, यानी व्यापार के दृष्टिकोण से दिन अच्छा है। वहीं अगर कहीं पैसा आप निवेश करते हैं तो वहां से भी अच्छा धन लाभ आपको होने वाला है। मिला जुला करके देखा जाए तो धनागमन के दृष्टिकोण से भी दिन ठीक। अपनी योजनाओं पर किसी से बातचीत करना चाहते हैं तो आज मत करिएगा। जो लोग अविवाहित हैं उनके लिए दिन बढ़िया है। क्यों? क्योंकि विवाह तय हो सकता है या इससे संबंधित बातचीत हो सकती है, चाहे वो फोन पर ही हो, मेल के माध्यम से हो, इंटरनेट के माध्यम से हो, लेकिन काम बनेगा। और आज अगर आपका जीवन साथी नाराज है तो उन्हें मनाने की कोशिश करिए। विद्यार्थियों के लिए देखा जाए तो आज का दिन बड़ा ही अनुकूल और अच्छा परिणाम देने वाला है। आपकी मेहनत, आपकी चाहत आपको विशेष सफलता दिलाने वाली है। जरूरत पड़े तो दोस्तों की भी मदद लीजिए और दोस्तों की मदद भी कीजिए। सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो आज कफजन्य रोग आपको परेशान कर सकते हैं और हड्डियों में, विशेषकर हाथ की हड्डियों में, कंधों में, जोड़ों में दर्द हो सकती है, जरा सावधान रहिएगा। आज मां भगवती जगदम्बा के सम्मुख बैठकर और देव्या कवच का पाठ करिए। लकी अंक आपके लिए पांच, लकी कलर आपके लिए हल्का हरा है। धनु की बात कर लेते हैं। धनुराशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। कार्यस्थल पर हैं तो आपकी बुद्धिमत्ता, धैर्य, इसको सभी सलाम करेंगे, सफलता मिलने वाली है। और व्यापारी हैं तो रुका हुआ पैसा मिलने का योग बन रहा है। व्यापारिक दृष्टिकोण से देखें तो आज का दिन बहुत बढ़िया है, मदद मिलेगी आपको और आपके सारे काम बनने वाले हैं। वहीं घर पे रह करके जो लोग काम कर रहे हैं वो थोड़े चिंतातुर रहेंगे, कोई ना कोई परेशानी परेशानी बनी ही रहेगी, केवल कार्यक्षेत्र से नहीं वरन जीवन साथी से भी घर का माहौल भी थोड़ा विवादास्पद हो सकता है। हालांकि वो संभालने का प्रयत्न अगर करें तो बाद में सब कुछ संभल जाएगा।
शाम होते होते किसी भी प्रकार की परेशानी से जूझ रहे हैं, निकल आएंगे। एक बात बस का ख्याल रखिएगा, आज किसी भी मामले में जीवन साथी का आपको अपमान नहीं करना है। जीवन साथी की भावनाओं को समझिए, रिश्ता भी मजबूत होगा, काम भी आपके बनेंगे और घर पर रहना आपका सार्थक भी होगा। विद्यार्थियों के लिए समय बहुत अच्छा है, मन पढ़ाई में लगेगा। और प्रेम संबंध में अगर आज आप किसी को प्रपोज करने वाले हैं तो आज तो बिल्कुल मत करिएगा। गले के रोग आज आपको परेशान कर सकते हैं, सो जरा अपना ख्याल रखिएगा और ठंडी चीजों का सेवन मत करिएगा। घर के मंदिर में ही कपूर से वहां के देवताओं की आरती करिए। लकी अंक आपके लिए आठ और लकी कलर आपके लिए आज बैंगनी है। मकर की बात कर लेते हैं। मकर राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। जो काम आपने पूरा कर लिया है उन्हें एक बार फिर से चेक करिए। वैसे तो दिन बहुत बड़ा और बहुत बढ़िया है। यह बात मैं उन लोगों को कह रहा हूं जो घर पे रह करके काम कर रहे हैं। हो सकता है आपके काम में थोड़ी गड़बड़ी हो जाए तो बाद में एक परेशानी खड़ी हो, पहले ही चेक कर लीजिए। और लोग जो लोग व्यापारी हैं उनके लिए आर्थिक स्थिति में कुछ बड़ा बदलाव दिखाई पड़ रहा है। व्यापार करने वाले लोगों के लिए दिन बहुत अच्छा है, कुछ आर्थिक स्थिति में बड़ा बदलाव है जो कि आपके लिए लाभप्रद है। और कार्यस्थल पर हैं तो बहुत बढ़िया, अधिकारी आपसे खुश रहेंगे। हालांकि एक बात बता दूं, आज दोपहर के बाद से जरा सावधान रहिएगा। आप किसी षड्यंत्र का शिकार या दुर्घटना आपके साथ घटित हो सकती है, आप बाद में मुश्किल में पड़ेंगे। मैं पहले आगाह करता हूं, आज अपनी सुरक्षा का ख्याल रखिए। औरों की तो आप सुरक्षा का ख्याल रख रहे हैं, माहौल जैसा है उसी के हिसाब से मैं राशिफल बता रहा हूं। दोपहर के बाद खुद की सुरक्षा, समझदारी के साथ काम करिए, आप सुरक्षित रहेंगे, सबकी सुरक्षा कर लेंगे। व्यापारियों को एक और बात बताना चाहता हूं, पैसों के लेन देन के मामले में आज जरा सावधान रहिएगा, आपसे गलती हो सकती है। और आज एक बात का ख्याल रखिए, बिना सोचे समझे कहीं नहीं बोलना, नहीं तो आप मुश्किल में पड़ जाएंगे। और कहीं भी भीड़ भाड़ के जगह पर हैं तो अपने आप को जरा सुरक्षित रह करके चलेगा और बोलने से बचिएगा, नहीं तो काम बिगड़ सकता है। प्रेमी से आज आपको सहयोग मिलेगा, सुखद बातचीत होगी, अच्छी बातचीत होगी, प्रेम संबंध के लिए दिन बढ़िया। दाम्पत्य जीवन भी सामान्य दिखाई पड़ रहा है और विद्यार्थियों के लिए देखा जाए आज का दिन बहुत अच्छा है। हालांकि मन में थोड़ी बेचैनी है, क्या होगा कैसा होगा, लेकिन फिर भी आनंद करते हुए बढ़िया दिन बीतेगा आपका। सेहत में कहीं कोई दिक्कत नहीं, प्राणायाम करिए, जो परेशानी थोड़ी हो वो भी दूर हो जाएगी। लकी अंक चार, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। कुंभ की बात कर लेते हैं। कुंभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर क्या रहा है। आज आपका मन बड़ा ही खुश है, विशेषकर प्रेम संबंध में है तो मन थोड़ा रोमांटिक रहने वाला है, मूड आज आपका थोड़ा रोमांटिक रहेगा। जीवन साथी से आज आपको बराबर का सहयोग मिलने वाला है और जीवन साथी के सहयोग से आपके बिगड़े काम भी बन सकते हैं। लेकिन सावधान करना चाहता हूं दोपहर तक उन लोगों को जो लोग कार्यस्थल पर हैं, उनके लिए समय ठीक नहीं है। किसी भी प्रकार से किसी भी प्रकार की स्थिति में जहां परेशानी हो सकती है, आप जानते हैं, आपसे लापरवाही की उम्मीद नहीं की जा सकती, लापरवाही आपको मुश्किल में डालने वाली है। और जो लोग घर पे रह करके काम कर रहे हैं उनके लिए बता दूं, वैसे तो दिन ठीक ठाक है, कोई बहुत ज्यादा चिंता नहीं, परंतु जीवन साथी की सेहत आज आपको परेशानी में डाल सकती है, सो जीवन साथी की सेहत का जरा ख्याल रखिएगा।
हालांकि एक बात बता दूं, अगर आप कार्यस्थल पर हैं तो, घर पे रह करके काम कर रहे हैं तो आज किए गए कार्यों का भरपूर परिणाम आपको मिलेगा और आगे तक आपको मिलता रहेगा। अधिकारी आपकी तारीफ करेंगे, ये दोनों के लिए कह रहा हूं, घर पे रह करके काम कर रहे हैं तो और कार्यस्थल पर कर रहे हैं तो। व्यापारियों के लिए भी आज का दिन बहुत बढ़िया है। मैंने बताया कि आज व्यापार में फायदा भी होने वाला है, रुका हुआ पैसा आपको वापस मिल सकता है। अगर कहीं कोई कानूनी मसला या मैटर आपका चल रहा है और आप व्यापार में हैं तो हो सकता है बाहर ही सामने वाली पार्टी से बातचीत हो जाए और यह मसला निपट जाए। बस आप इतना देख लीजिएगा कि भावनाओं में बह करके कोई ऐसा निर्णय ना हो जाए जो आपके लिए बाद में नुकसान देने वाला। विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा दिखाई पड़ रहा है, सफलता मिलेगी, मन पढ़ाई में लगेगा, समय आपका अच्छा है। और सेहत के दृष्टिकोण से देखें दिन बिल्कुल अच्छा नहीं है। सेहत के मामले में जहां हैं आप, घर पे हैं तो घर में, बाहर हैं तो बाहर, व्यापारी हैं तो कार्यस्थल पर अपना ख्याल रखिएगा। आज बटुक भैरव स्तोत्र नाम स्तोत्र का पाठ करिए अथवा श्रवण कर लीजिए। लकी अंक एक आपके लिए, लकी कलर आपके लिए आज लाल है। मीन राशि की बात कर लेते हैं। मीन राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। कार्यस्थल पर है तो दिन अच्छा दिखाई पड़ रहा है और जल्द ही घर या तो लौटने की आपको सूचना मिले या छुट्टी आपको मिलेगी या फिर कोई ऐसी सूचना मिल सकती है जो कि आपको खुशी देने वाली है। कोई भी सूचना मिले खुशी देने वाली मिलेगी। जो लोग बेरोजगार हैं, घर पे हैं, उनके लिए जो आपने चाह कर रखी थी, जो सपने आप देख रहे थे, वो जल्द ही पूरा होने जा रहे हैं। आज आपको कोई खुशखबरी मिलने वाली है। दिन आपके लिए बड़ा ही खुशनुमा है। तो वहीं आप घर पे रह करके अगर काम कर रहे हैं, बहुत बढ़िया दिन है आपके लिए। ऊपर से जो भी ऑर्डर मिले आपको, बॉस का जो भी ऑर्डर मिले, उस फैसले को उनका सबसे बड़ा फैसला मानकर बिना किंतु परंतु किए हुए काम करिए, इसी में फायदा है। और व्यापारी हैं तो कोई भी रिस्क मत लीजिए, किसी को पैसा उधार मत दीजिए। उधार दिए हैं पैसा तो हो सकता है मिल जाए, इसके लिए प्रयत्न करिए, पर उधार बिल्कुल मत दीजिए। आज अगर निवेश करने की सोच रहे हैं तो मत करिए निवेश, क्योंकि आपसे लापरवाही हो सकती है और बाद में आपका पैसा डूब जाएगा। प्रेम संबंध के लिए दिन अच्छा दिखाई पड़ रहा है, सुखद है दिन, प्रेम से बीतने वाला है। तो वहीं विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। और दाम्पत्य जीवन की बात करूं, सामान्य दिखाई पड़ रहा है दिन। सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो पुराने रोग आज आपको फिर से परेशान कर सकते हैं। शिव पंचाक्षर स्तोत्र का पाठ फायदेमंद होगा, सो कर लीजिएगा, अथवा शिव चालीसा का पाठ कर लीजिएगा। लकी अंक आपके लिए सात, लकी कलर आपके लिए आज ग्रे है। तो प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।